कुलाम्स लाइन वेक्टर फॉर्म के इंसाइड बेट हमने डिस्कस किया किस फोर्स ओफ मेगनेट्यूड के साथ दो पॉइंट चार्ज एक दुसरे को रिपैल करेंगे किस डारेक्शन के अंदर किस फोर्स ओफ मेगनेट्यूड के साथ दो पॉइंट चार्ज एक दुसरे को अट्रेक्ट करेंगे किस डारेक्शन के अंदर ये सारे स्टोरी बेट हमने डिस्कस की इंसाइड दा कुलाम्स लाइन वेक्टर फॉन बेटा कुलामशला के अंदर मनें discuss किया जो कुलामशला के आपका इपका वेलर्ड होगा पॉइंट में खार्ज के अपर और उनकी भी स्क्रादिक ओगी स्टैटीक्स यानि कि आपके पॉइंट में शार्ज वे रैस्ट के पोजिशन चार्जेज जो आपका बेटा कुलाम सलाह है ये एक्स्टेंडेड चार्जेज के उपर अपलाई नहीं होता है एक्स्टेंडेड चार्जेज का मतलब बेटा लार्ज साइज के अंदर चार्ज यानि कि देखो extended charges को मिख्जाम्पल की साहता से समझते हैं देखा हमारे पास दो metallic bowl है bowl A और bowl B बेटा bowl A के उपर वेटा हमने क्याउ charge को uniformly distribute किया बेटा same bowl B के उपर वेटा हमने क्याउ charge को uniformly distribute किया दोनों के बीच की separation काफी कम है और दोनों का size भी क्या बढ़ा है तो यहां पर आपका कुलाम्सला valid नहीं होगा क्योंकि कुलाम्सला किसके उपर valid होता है उनली point charge के उपर और आपका point charge के उपर charge in small region small region के अंदर जब आपका charge होता है उसको क्या बोलते है point charge बटा तो इस situation के अंदर कुलाम्सला valid नहीं होगा दो बारे से समझो बटा it is not valid for extended charges कुलाम्सला आपका extended charges के उपर apply नहीं होता क्योंकि इनका size क्या है ज्यादा है और इनके बीच की separation भी क्या है कम है means इनका size बड़ा है और इनके बीच की separation भी क्या है हाँ अगर हम क्या करें इनकी separation को बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा increase कर दे और ये हमें दिखे point जैसे, यानि कि ये point charge की तरह behave करे उस situation के अंदर यहां पर आपका कुलामसला valid हो सकता है वैसे बैट आपको पता है, जो कुलामसला सिर्फ valid होता है point charge के उपर और point charge आपको उता है, charge in small space बैटा second limitation देखो, इसको काफी लोग काफी बाग गल्थ इंटरप्रेट करते है दोबारे से समझो बैटा, जो second limitation है, इसको काफी लोग गल्थ तरिके से इंटरप्रेट करते है अब आप इसको राइट तरिके से समझो बैटा, इसका actual meaning क्या देखो if both charge is in motion, कुलामसला is not valid अगर दोनों charge आपके motion के अंदर है बैटा, तो आपका कुलामसला valid नहीं होगा क्योंकि कुलामसला valid होता है, static charge पे बैटा next देखो, both charge at rest, अगर आपके दोनों charge रेस्ट के अंदर है तो आपका कुलामसला क्या होगा, valid होगा देखो, if one charge in motion and one charge is at rest, if one charge in motion, एक point charge आपका motion के अंदर है और एक point charge आपका rest के अंदर है, तो उस situation के अंदर भी आपका कुलामसला क्या होगा, valid होगा और आपके दोपोईट्ट कि अंदर है तो आपका कुलामसला वैलेड नहीं होगा अगर आपके दोपोंडोंग्ड़ अगर स्टैटिक्स पोजीशन के अंदर है तबी तो कुलामसला वैलीड होता है पर देखो ब Jurassic Watch वो आपका एक क्योंटार्ज क के अंदर एक क्यार्ज शार्ज आपका अरस्ट के अंदर है तो भी आपका पुलामुस ला स्मर्पिक है और और आपका एक पॉइंट चार्ज मोशन के अंदर और एक पॉइंट चार्ज की पोजिशन है रेस्ट के अंदर तो भी उस सिच्वेशन के अंदर आपका कुलाम्सला वैलेड होगा बेटा एक बार दोबारा से देखो बेटा हम जो डिसकस करें टोपिक हो है लिमीटेशन ओफ कुलाम्सला के जो फर्स्ट लिमीटेशन थी बेटा वो थी जुए windows वैलेड फॉर एक इक्सेंडर चार्जस के ऑलेड निय चार्ज उनिफॉर्मली डिस्ट्रिब्यूट किया दोनों के बीच की सैपरेशन भी क्या बिटा कम है और जो आपका कुलामसला क्या कहता है कि जो सिर्फ वैलेड होगा इसके उपर पॉइंट चार्ज के उपर तो यहां पर यह पॉइंट चार्ज की तरह बहुत ज्यादा बह जो सैक्ट्रिय डिष्क्श क्या जब लुदमों पॉइंट चार्ज आपकी मोशन चीह उंसिच्वेशन के अंदर कुलामसला वैलेड नहा होगा अगर एक पॉइंट चार्ज आपका मोशन के अंदर हो उस कीघएवीर कि अपते लगल को झाल झाल झाल